Welcome friends, my YouTube channel study point today में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया अभी पहले वाले वीडियो में जस्ट कि राजस्थान की डेयरियों में जो भर्ती निकली है उसमें कौन कौन सी पोस्ट की भर्ती निकली थी, उस सभी पोस्टों का जिक्र उस वीडियो में मैंने किया है। और दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं जो डेयरी में भर्ती निकली है उसमें आपकी क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या एक्सपीरियंस है और आपकी फॉर्म भरने की डेट क्या रहेगी और एग्ज़ाम कैसे होगा उसके बारे में, और एग्ज़ाम का सिलेबस क्या है, पूर्ण रूप से इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो आप बने रहिए हमारे साथ में। और दोस्तों अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि डेयरी भर्ती से संबंधित या डेयरी से संबंधित जो भी वीडियो आएंगे मैं आपको इस वीडियो जो इस चैनल के माध्यम से अपलोड कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्वालिफिकेशन और कौन कौन से पोस्टों के लिए और कितना एक्सपीरियंस चाहिए। ये जो टोटल है दोस्तों, ये जो दिख रहे हैं आपको ये पोस्ट है, पोस्टों का वीडियो मैंने पहले बना दिया है दोस्तों। आपकी जो एग्ज़ाम की जो क्या प्रोसेस रहने वाली है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो ये जो पोस्टों के वीडियो है मैंने बना दिया दोस्तों, ये जितनी भी पोस्ट निकल रही है, क्योंकि पीडीएफ बहुत बड़ी है दोस्तों, पीडीएफ टोटल 84 यानी चौरासी पेज की जो पीडीएफ है। तो हम पीडीएफ के ऊपर ना जाकर सीधा जो अपने क्वालिफिकेशन के ऊपर जाते हैं, एक्सपीरियंस और फॉर्म कब भरे जाएंगे और उसका जो सिलेबस क्या रहने वाला है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। क्योंकि ये जो दो, दोस्तों जो टोटल इन पोस्टों की, जैसे कि ये है लाइव स्टॉक सुपरवाइजर की, आरसीडीएफ जयपुर वगैरह, ये टोटल मैंने पहले वाले वीडियो अभी जस्ट अपलोड किया था, उसको आप देख लेना। और जो पहले वाला वीडियो है उसका जो लिंक है मैं इसके नीचे पिन कर दूंगा, तो आप इस कमेंट में जाके भी आप देख सकते हो इसका। तो चलते हैं, अब ये आ गया टोटल। अब यहाँ से शुरू करते हैं दोस्तों। ये कह रहा है कि the number of the post of are subject, यानी जो भी है पोस्ट है आगे पीछे बढ़ाई जा सकती है या घटाई भी जा सकती है, इसके कहने का माध्यम ये है। और दोस्तों अप्लाई कैसे कर सकते हैं, अप्लाई जो सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद में पेमेंट फीस कटेगी और उसके बाद में डॉक्यूमेंट स्कैन एंड अपलोड होंगे। इसमें डॉक्यूमेंट स्कैन एंड अपलोड होंगे दोस्तों। ऑनलाइन का प्रोसेस चल रहा है ये, इसमें ऑनलाइन प्रोसेस वो ई मित्र वाला कोई भी भर सकता है। इसमें एग्ज़ाम फीस कितनी रहने वाली है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, एग्ज़ाम फीस बहुत ज़्यादा है इसमें। जो फॉर्म की फ़ीस है वो फॉर the each post, यानी आप देख सकते हो इसमें जनरल क्रीमी जो क्रीमी लेयर है ओबीसी और एमबीसी उनकी बारह सौ रुपये फीस है। और दोस्तों एससी एसटी की है उसकी और एमबीसी की है छः सौ रुपये फीस है। तो फीस बहुत ज़्यादा है इसमें दोस्तों, बारह सौ रुपये फीस है। क्या पता इतनी फीस क्यों ले रहे हैं दोस्तों, इतना अपने को जो है बेरोजगार साथी उनको आवाज़ उठानी चाहिए।
कॉल लेटर आपको बत, बता दिया जाएगा, इस वेबसाइट पे कॉल लेटर आएगा R A J Raj C R B dot Rajasthan dot G O V dot in पर इसका कॉल लेटर आ जाएगा दोस्तों। उसके अलावा कॉल लेटर हो गया। टाइम एंड पैलेस एग्ज़ाम आप देख सकते हो जो टाइम क्या रहेगा और जो स्थान क्या रहेगा एग्ज़ाम का, तो एग्ज़ाम सेंटर कौन कौन सा है इसमें आपको मैं बता देता हूँ। अज, अजमेर वगैरह है ये। और जो आपकी फॉर्म भरने की तिथि क्या रहेगी, फॉर्म कब से कब भरे जाएंगे, तो आपका उनतीस जनवरी से आपको 26 फरवरी तक जो फॉर्म भरे जाएंगे दोस्तों, उसके बाद फॉर्म फिलअप नहीं होंगे। लास्ट डेट है छब्बीस दो और पेमेंट की फ़ीस भी लास्ट दिन उसी दिन है दोस्तों। तो आप देख सकते हो 26 तारीख तक, 26 फरवरी लास्ट डेट है। उनतीस जनवरी से लगाकर 26 फरवरी तक राजस्थान डेयरियों की लास्ट, जो राजस्थान डेयरी भर्ती है उनकी जो लास्ट डेट है। एग्ज़ाम है दोस्तों आपका, देख सकते हो आप एग्ज़ाम कैसे होगा। एग्ज़ाम होगा सेपरेट ऑनलाइन एग्ज़ाम, ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होगा और shall be conduct by the board of through an agency, कोई एजेंसी के थ्रू जो ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाएगा। उसके बाद में इंटरव्यू स्किल टेस्ट भी होगा इसमें, जिस जिन जिन पोस्टों में इंटरव्यू है वो। और टोटल टाइम है एग्ज़ाम का क्या है दोस्तों, टोटल टाइम है online exam will be two hours, यानी 120 मिनट, यानी दो घंटे का जो आपका एग्ज़ाम इसमें रहने वाला है। अब इसमें दोस्तों आप देख सकते हो सिलेबस, एजुकेशन, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और एज, आपकी एज वगैरह, एज तो खूब रहती है इसमें दोस्तों, सिविल पोस्ट है तो इसमें आ, देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। Syllabus for the officers, syllabus for the officers की ये पोस्ट है आपको G M, D M, A M और जी एम क्यू सी ये क्वालिफिकेशन है। तो ये आपको देख सकते हो इसमें जो आप इसमें ऑफिसर्स में भरना चाहता है, जनरल मैनेजर वगैरह की ये पोस्ट है उसमें, उसमें ये इसमें न जाकर अपन देख सकते हैं सीधे अपने जो लेवल बी की पोस्ट है उसमें देख सकते हैं हम। जनरल मैनेजर मार्केटिंग और असिस्टेंट मैनेजर मार्केटिंग की जो है टोटल पार्ट ए और पार्ट बी में डिवाइडेड है दोस्तों, पार्ट बी और पार्ट ए में। और जो इसकी क्वालिफिकेशन क्या है दोस्तों, M B A equivalent degree, degree in, degree in management, PG diploma, diploma in management. Total दोस्तों ये, ये जो आपके मैनेजर तक की जो असिस्टेंट मैनेजर, डिप्टी मैनेजर की पोस्ट है दोस्तों, इसमें अपन क्वालिफिकेशन इसमें आप देख सकते हो। बाकी अपन की जो नॉर्मल है इसमें राजस्थान पार्ट बी में राजस्थान का डाला गया है दोस्तों, जो मैनेजर की पोस्ट है उसमें जनरल मैनेजर मार्केटिंग की 68 क्वेश्चन तो आपके इसमें आएंगे दोस्तों मार्केटिंग के, और 17 क्वेश्चन पार्ट ए, मतलब sixty the four post of G M sixty eight question each carrying on one marks will be from part A and seventeen question each with carrying mark be part B, यानी सत्रह क्वेश्चन आपके पार्ट बी से आएंगे।
आप देख सकते हो। और जनरल मैनेजर है ये टोटल, इनकी जो क्वालिफिकेशन है बहुत लंबी लंबी क्वालिफिकेशन है दोस्तों। तो आपको अपने लैब असिस्टेंट वगैरह जो छोटी क्वालिफिकेशन है उसमें आप देख सकते हो। General manager plant, general manager plant और असिस्टेंट मैनेजर, डिप्टी मैनेजर, ये इनकी जो क्वालिफिकेशन है आप इसमें देख सकते हो। अपने कैटेगरी के हिसाब से आप किस कैटेगरी में आ रहे हैं, किसके में नहीं आ रहे हैं, उसके हिसाब से। कैटल फीड, एनिमल न्यूट्रिशन और assistant manager cattle feed, assistant manager animal nutrition, इसकी जो आप देख सकते हो दोस्तों पीजी डिग्री चाहिए, डिप्लोमा इन एनिमल न्यूट्रिशन और फाइव ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस इसमें आपको चाहिए। इसमें सिलेबस भी साथ दे साथ दे रखा है, एक्सपीरियंस भी दे रखा है दोस्तों, कितना एक्सपीरियंस चाहिए और कौन सी पोस्ट है इसके लिए। ये सब टोटल ऑफिसर्स की पोस्ट चल रही है दोस्तों, आपके ऑफिसर्स की पोस्ट। अब आपकी जो नॉर्मल पोस्ट है उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, नॉर्मल पोस्टों के लिए जो क्वालिफिकेशन वगैरह क्या रहेगी। असिस्टेंट मैनेजर कंप्यूटर सिस्टम, इसमें भी एम सी एम बी ए चाहिए दोस्तों। और असिस्टेंट मैनेजर पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन और असिस्टेंट मैनेजर जो पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन है इसके लिए एम बी ए और जो टू ईयर का एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस चाहिए। असिस्टेंट मैनेजर आईटी, ये टोटल जो दोस्तों है आपको चल रहा है ये मैनेजर पोस्ट तक की है। अब ये आ जाए assistant manager environmental and ETP, इसके लिए भी है दोस्तों डिग्री इन इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में, इसमें आपको डिग्री चाहिए और वर्किंग एक्सपीरियंस भी चाहिए इसमें। ये आपको दोस्तों ये टोटल पोस्ट चल रही है। असिस्टेंट मैनेजर रेफ्रिजरेशन ऑपरेटर, क्योंकि दोस्तों अलग अलग सभी के लिए अलग अलग कैटेगरी है तो अलग अलग इसमें सिलेबस रहेगा। अब दोस्तों ये जो आपके अधीनस्थ आप कह सकते हो इसकी अधीनस्थ सेवाएं, सिलेबस और सुपरिटेंडेंट्स, तो इसके लिए आप अब यहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं। Assistant account officer part A, मतलब असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर सेकंड है ये। असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर सेकंड्स के लिए क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने वाली है, इसमें at least second class PG in commerce इसमें चाहिए और पाँच साल का इसमें एक्सपीरियंस चाहिए राजस्थान गवर्नमेंट के अनुसार। बाकी सिलेबस आप इसमें देख ही सकते हो। असिस्टेंट डेयरी केमिस्ट ये देख सकते हो आप, इसमें आप दोस्तों आपको चाहिए M M S C in chemistry चाहिए और equivalent with two year experience in laboratory का आपको दो साल का इसमें एक्सपीरियंस चाहिए। और इसका सिलेबस आप देख सकते हो, पार्ट ए में जो पूरी केमिस्ट्री है और पार्ट बी में आपकी राजस्थान है, राजस्थान जी के इतिहास है और इतिहास में आपके जो लोग इतिहास के अलावा संस्कृति और भूगोल तीनों है दोस्तों। राजस्थान प्रशासनिक और लोक प्रशासन भी इसमें है। और टोटल क्वेश्चन है डेयरी जो केमिस्ट के चालीस क्वेश्चन आएंगे और दस क्वेश्चन इसके आपके राजस्थान के आएंगे। अब अलावा इसके boiler operator first and second के आप देख सकते हो, बॉयलर जो ऑपरेटर है फर्स्ट उसकी जो आपको A grade A grade boiler apprentice certificate with two years का इसमें सर्टिफिकेट चाहिए। और जो बॉयलर ऑपरेटर सेकंड है उसमें शुड बी बी ग्रेड का जो बॉयलर अटेंडेंस का जो सर्टिफिकेट इसमें और दो साल का एक्सपीरियंस इसमें चाहिए।
ये तो हो गई बॉयलर की बात। अब junior engineering civil, junior engineering civil में आपको दोस्तों देख सकते हो आप, सिविल में बी, बी यानी सिविल, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, इसमें आपको जो इंजीनियरिंग में डिग्री चाहिए और सिविल में होनी चाहिए और दो साल का इसमें एक्सपीरियंस चाहिए। ये आपका जो सिलेबस है आपका जूनियर इंजीनियरिंग सिविल का, इसमें आप देख सकते हो पार्ट ए और पार्ट बी दे रखा है। पार्ट ए के जो टोटल चालीस क्वेश्चन आएँगे, पार्ट बी में आपके आएँगे दस क्वेश्चन। पार्ट ए में आपके इंजीनियरिंग से क्वेश्चन है सिविल के और पार्ट बी के इसमें दोस्तों राजस्थान जीके से संबंधित क्वेश्चन है। अब आज अब आप देख सकते हो दोस्तों लैब असिस्टेंट, लैब असिस्टेंट के लिए क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, तो इसमें graduate in science with chemistry के साथ इसमें आपको लैब असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएट चाहिए साइंस में, वो भी केमिस्ट्री होनी चाहिए इसमें, और दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस इसमें चाहिए आपको दोस्तों। दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस यानी कोई सी भी लेबोरेटरी में आपको दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस चाहिए। तो ये इसकी दो पोस्ट है, इसमें भी दो पार्ट पार्ट डाल रखा है टोटल। इसमें आप देख सकते हो इसमें केमिस्ट्री डाल रखी है पूरी पार्ट ए में और पार्ट बी में राजस्थान जी के डाल रखी है। और इसमें आपको जो है वो चालीस क्वेश्चन आपके इसमें रहने वाले हैं। चालीस क्वेश्चन तो आपके पार्ट ए के यानी केमिस्ट्री से संबंधित और दो दस क्वेश्चन है आपके राजस्थान जीके से संबंधित है दोस्तों, और सभी क्वेश्चन दो मार्क्स के होंगे। और दोस्तों आप देख सकते हो राजस्थान डेयरी टेक्नीशियन की जो पोस्ट है उसके लिए राजस्थान डेयरी टेक्नीशियन में आप आ, क्या एक्सपीरियंस रहने वाला है, डिप्लोमा इन मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और O R dairy diploma, dairy यानी डेयरी टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा हो भी तो भी चलेगा। और दोस्तों एज इसमें जो राजस्थान जो सरकार जो एज देती है वही है। इसमें दोस्तों डेयरी टेक्नीशियन में आपका डिप्लोमा इन मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और ओ आर डेयरी डिप्लोमा, यानी डेयरी में भी आपको इसमें डिप्लोमा तो भी चलेगा। इसमें पार्ट ए और पार्ट बी दे रखा है। इसमें पार्ट ए में मिल्क से संबंधित मिल्क क्वालिफिकेशन वगैरह इसका जो डिप्लोमा है, इसमें भी पार्ट ए के जो चालीस क्वेश्चन है और पार्ट बी के दस क्वेश्चन है। अब दोस्तों आपको इलेक्ट्रीशियन का जो डिप्लोमा है, इलेक्ट्रीशियन की जो पोस्ट है थी उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, उसके लिए चाहिए आईटीआई, इलेक्ट्रिक में आईटीआई चाहिए with two years practical experience चाहिए। दो साल का इसमें जो इलेक्ट्रीशियन के लिए दो साल का जो आपको एक्सपीरियंस चाहिए। और पार्ट बी में इसमें राजस्थान जीके, पार्ट ए में इलेक्ट्रिकल से संबंधित वही आपके चालीस दस का जो रेशियो है वो रहेगा दोस्तों। अब junior accountant purchase store keeper, इसके लिए आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, जूनियर अकाउंटेंट परचेज और स्टोर सुपरवाइजर के लिए at least second class commerce graduate चाहिए इसमें, यानी जो सेकंड क्लास जो कॉमर्स ग्रेजुएट चाहिए और post graduate in commerce with three years experience चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस भी इसमें आपको चाहिए दोस्तों। और वही पार्ट ए पार्ट बी इसमें जो आपके सिलेबस रहेगा राजस्थान जीके और 40 और 10 क्वेश्चन ये रहेंगे। अब इसमें दोस्तों लिव स्टॉक सुपरवाइजर सेकंड के लिए इसमें आपको secondary senior secondary in science with one year certificate course in stock manager यानी स्टॉक और कंपाउंडर विथ एनिमल हस्बेंड्री का जो एक साल का जो कोर्स होता है वो, और आपके जो ट्वेल्थ में साइंस चाहिए लिव स्टॉक सुपरवाइजर के लिए, इसमें वही सिलेबस है आपका पार्ट ए और पार्ट बी में दस दस क्वेश्चन, चालीस और दस क्वेश्चन है। अब दोस्तों इसका आगे है रेफ्रिजरेशन ऑपरेटर पार्ट ए, और इसके लिए एक्सपीरियंस क्वालिफिकेशन रहेगी दोस्तों डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग रेफ्रिजरेशन और IT with four year experience भी चाहिए इसमें दोस्तों। एक्सपीरियंस वाला मामला बहुत भारी पड़ रहा है इसमें दोस्तों, जो डेयरी में ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनको फ़ायदा हो रहेगा इसमें। Helper dairy worker, helper dairy worker में इसमें दोस्तों आपको should be eight class pass with age limit पर राजस्थान गवर्नमेंट। इसमें दोस्तों आपको एक्सपीरियंस कुछ भी नहीं मांगा है और इसमें जो हेल्पर डेयरी वर्कर के लिए आठवीं क्लास पास होना चाहिए। इसमें आपका दोस्तों पार्ट ए में हिंदी और पार्ट बी में राजस्थान जीके आएगी और टोटल क्वेश्चन है पार्ट ए के हिंदी के चालीस क्वेश्चन आएँगे और राजस्थान जीके के दस क्वेश्चन इसमें आएँगे दोस्तों। और dairy supervisor, dairy supervisor third के लिए इसमें चाहिए दोस्तों senior secondary with three year experience working चाहिए इसमें डेयरी में। और आपका वही पार्ट ए और पार्ट बी चालीस पचास क्वेश्चन का। विलेज एक्सटेंशन वर्कर या डेयरी सुपरवाइजर, इसमें दोस्तों आपको सीनियर सेकेंडरी और तीन साल का वर्किंग सेक्रेटरी ऑफ डेयरी, यानी जो आपका गाँव में जो डेयरी का सेक्रेटरी जो रह चुके हैं और उसको तीन साल का एक्सपीरियंस है, उसके लिए ये वैकेंसी है विलेज एक्सटेंशन डेयरी वर्कर की ये पोस्ट है। और दोस्तों आप देख सकते हो वेल्डर, वेल्डर के लिए आपको आईटीआई वेल्डर में और दो साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपको इसमें चाहिए। वेल्डर के लिए आईटीआई चाहिए और दो साल का इसमें एक्सपीरियंस चाहिए। फिटर के अंदर दोस्तों फिटर की जो वैकेंसी है उसमें आप आईटीआई फिटर और दो साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस चाहिए इसमें राजस्थान गवर्नमेंट के अनुसार इसमें जो एज लिमिट मिलेगी दोस्तों। इसमें भी दोस्तों आपके जो फिटर के हैं वो सिलेबस में पार्ट ए और पार्ट बी दे रखा है। पार्ट ए में आपके चालीस क्वेश्चन फिटर से संबंधित और पार्ट बी में राजस्थान जीके से संबंधित आपके दस क्वेश्चन आएँगे और दो साल का इसमें एक्सपीरियंस चाहिए। अब इसमें प्लांट ऑपरेटर सेकंड में आपका आईटीआई एनी ट्रेड, आईटीआई कोई सी भी ट्रेड में हो इसमें चलेगा दोस्तों प्लांट ऑपरेटर में। इसमें दोस्तों राजस्थान जीके पार्ट ए में राजस्थान जीके है और पार्ट बी में आपके सिंपल परसेंटेज वगैरह दोस्तों जो इसमें मैथ, मैथ और राजस्थान जीके आई है और वो है कोई सी भी जो ग्रेड है उसमें आप आईटी हो सकते हैं दोस्तों। तो ये पोस्ट है प्लांट ऑपरेटर सेकंड की। अब सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों, आपको देख सकते हो सिलेक्शन प्रोसेस एंड अपॉइंटमेंट आपका क्या रहेगा। इसमें आपको मिनिमम जो है दोस्तों तैंतीस परसेंट मार्क्स लाने ज़रूरी है। और दोस्तों आप देख सकते हो ये पूरा जो क्लेरिफिकेशन हो गया है पूरा। और इसके अलावा जो पोस्ट है इसकी qualification, education qualification age limit हो गई दोस्तों आपकी 21 से 40 साल हो गई आपकी। और इसमें जो छूट है आयु में वो पाँच S C S T M B C इसके लिए पाँच जो साल का है, और M B C female candidate के लिए 10 साल का है, और जनरल और E D E W S female के लिए 5 साल का इसमें है, और विधवा के लिए और डिवोर्स के लिए इसमें कोई एज लिमिट नहीं है दोस्तों। एज हो गई, एक्सप्लांटेशन हो गया दोस्तों इसमें। अब जो भी आपके मन में जो भी क्वेश्चन या कोई भी शंका है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हो कि जो ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप है study point today, study point today, वहाँ से सर्च करके ये आप पीडीएफ पूरी प्राप्त कर सकते हो, अपने जो भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी ले सकते हो। और दोस्तों अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों इससे संबंधित डेयरी भर्ती से संबंधित कोई भी अगर आपको क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और इससे जो भर्तियों जो कौन-कौन सी पोस्टें हैं उसके लिए मैंने पहले एक वीडियो बनाया था, उसको ज़रूर देखें। धन्यवाद।